आज बात करेंगे नो वर्क नो पे की। आज सभी जानते हैं कि हड़ताल की वजह से UttaraKhand की छवि क्या बन चुकी है। UttaraKhand को हड़ताल प्रदेश भी कहा जाने लगा, लेकिन कर्मचारियों के इस रवैये पर अब सरकार सख्त हो गई है। राज्य में नो वर्क नो पे का हाल क्या होने वाला है और क्या यह पूरा मुद्दा है, आपको विस्तार से समझा देते हैं। UttaraKhand में हड़ताल पर सरकार ने सख्ती दिखाई है। UttaraKhand में कैबिनेट की बैठक हुई और कैबिनेट ने नो वर्क नो पे को मंजूरी दे दी है, लेकिन इसकी मंजूरी देने के साथ ही सरकार के इस फैसले से कर्मचारियों में काफी गुस्सा है, वो आक्रोशित हो गए। वहीं कांग्रेस ने सरकार के फैसले को गलत बता दिया है। बीजेपी के मुताबिक राज्य में हित के लिए सरकार ने यह फैसला लिया है। इसी मुद्दे पर हम करेंगे चर्चा। कुछ मेहमान हमारे साथ जुड़ेंगे, उससे पहले रिपोर्ट आपको दिखाते हैं। लेकिन रिपोर्ट से पहले एक बात आपको बता दें, आपने सुना होगा आपको काम के पैसे मिलते हैं, लेकिन जब काम ही नहीं करेंगे तो पैसे किस बात के मिलेंगे। तो स्थिति आप खुद जानते हैं, UttaraKhand में लगातार हड़ताल होती रहती है। कभी सफाई कर्मचारी हड़ताल करते हैं, कभी शिक्षक हड़ताल करते हैं, तो कभी उपनल के कर्मचारी हड़ताल करते हैं, कभी कोई विभाग के कर्मचारी हड़ताल करते हैं। इन सब के बीच सवाल यह कि क्या UttaraKhand हड़ताली प्रदेश है? लेकिन अब सरकार ने इसको देखते हुए एक सख्ती दिखाते हुए एक फैसला लिया है। सरकार का कहना है कि जब तक काम नहीं करेंगे आपको पैसा भी नहीं मिलेगा। अगर आप हड़ताल पर जाते हैं और काम नहीं करते हैं तो आपको पैसा नहीं दिया जाएगा।
त्रिवेंद्र सरकार ने बात बात पर हड़ताल पर जाने वाले कर्मचारियों पर सख्त रवैया अपनाने का फैसला लिया है। शनिवार को कैबिनेट में नो वर्क नो पे का प्रस्ताव पारित कर दिया गया। हड़ताल के समय को छुट्टी में नहीं बदला जा सकेगा, यानी अब कर्मचारी हड़ताल पर गए तो उनका वेतन कटना तय है। सरकार के इस फैसले से कर्मचारी गुस्से में हैं और कर्मचारियों ने साफ कर दिया कि फैसले का विरोध किया जाएगा। सरकार के इस कड़े फैसले पर कर्मचारियों को विपक्षी दल कांग्रेस का भी साथ मिलने लगा है। नो वर्क नो पे पर कर्मचारी लाल हैं तो कांग्रेस ने इस पर सवाल उठा दिए हैं। कांग्रेस का आरोप है कि कर्मचारी हड़ताल क्यों कर रहे हैं, ये जानने की बजाय सरकार नए नए नियम थोप रही है।
नया कानून नहीं है, लेकिन कर्मचारी हड़ताल पर ना जाए इसके लिए सरकार को भी पुख्ता इंतजामात करने चाहिए। सरकार को समय रहते हुए कर्मचारियों से वार्ता करनी चाहिए, उनकी जो समस्याएँ उनका समाधान करना चाहिए। और अगर कर्मचारियों की समस्याओं का समाधान होगा तो कौन कर्मचारी चाहेगा कि वो जो है हड़ताल पर जाए।
हड़ताल करते कौन लोग हैं? कर्मचारी संगठन है। और यदि लोकतंत्र में संवेदना, संवाद लगातार बना रहे, कर्मचारी भी हमारे समाज के अंग हैं, सरकार के महत्वपूर्ण अंग हैं, और जब सरकार के तमाम कार्यों को क्रियान्वयन की जिम्मेदारी उनके बीच में है तो उनसे संवाद रखने में क्या बुराई है? उनकी जो न्यायोचित मांग है, न्यायोचित समस्याएँ, उनका समाधान का कोई रास्ता निश्चित रूप से सरकार को ढूंढना चाहिए और उनसे संवाद भी बना रहना चाहिए।
वहीं बीजेपी ने कांग्रेस के आरोपों को निराधार करार देते हुए कैबिनेट के फैसले को राज्य हित में उठाया गया कदम बताया।
एक सरकार का प्रयास है, ये तो पहले से ही नॉर्म्स है कि भाई अगर कोई काम नहीं करेगा तो वेतन भी मिलेगा, काम के बदले वेतन है। लेकिन ये एक समझदारी का विषय है, इसमें कर्मचारियों को, अधिकारियों को भी समझना चाहिए कि भाई अगर वो स्ट्राइक पे जाते हैं तो कहीं न कहीं राज्य का अहित होता है। सरकार कहीं भी कर्मचारियों की भावनाओं को समझती है, उनके साथ सरकार खड़ी है, लेकिन कर्मचारियों को भी सरकार की भावना समझनी।
UttaraKhand जब से अलग राज्य बना है तभी से यहाँ हड़तालों का दौर रहा है और अब राज्य की छवि हड़ताली प्रदेश के तौर पर बन चुकी है। सरकार किसी भी दल की रही हो, लेकिन हर दौर में हड़ताल सरकार की गले की फांस बना रहा और आम लोगों की मुसीबत का सबब। अब रोज रोज की हड़ताल से परेशान होकर त्रिवेंद्र सरकार ने नो वर्क नो पे का कदम उठाया है, लेकिन अब इस मुद्दे पर सियासत गर्म हो गई है जो लंबे वक्त तक चलने वाली है। Bureau report, Zee Media.
तो सरकार ने अहम फैसला यह लिया है कि अगर कर्मचारी हड़ताल पर जाते हैं और वो अपना कोई भी काम नहीं निपटाते हैं तो फिर उन्हें पैसे भी नहीं दिए जाएँगे और इस पर ही बवाल खड़ा हो गया। सीधे रुख करते हैं मेहमानों का। विजयपाल रावत कांग्रेस प्रवक्ता हमारे साथ जुड़ गए, सुभाष बड़थ्वाल प्रवक्ता है बीजेपी के, राजेंद्र जोशी वरिष्ठ पत्रकार के रूप में हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत स्वागत आप तीनों का UttaraKhand की आवाज में। पहला सवाल विजयपाल रावत आपसे ही है। सर, अगर कर्मचारी अपनी मांगों के लिए हड़ताल करता है और सरकार कहती है कि वो हड़ताल कर रहा है तो हम उसे पैसे नहीं देंगे, इसमें दिक्कत क्या है?
हेलो
जी कहिए विजयपाल रावत।
मृदुल जी, देखिए ये सच है कि UttaraKhand की जो इमेज है वो एक हड़ताली राज्य के रूप में हो गई है, कर्मचारी बड़े स्तर पर हड़ताल करते हैं।
हम्म। हम्म।
लेकिन मुझे लगता है कि जो सरकार ने नो वर्क नो पे का जो कानून लागू किया है कैबिनेट के माध्यम से, ये वाफिक नहीं है, ये समाधान नहीं है, ये समस्या को और बढ़ाएगा। अब तक तो कर्मचारी छोटी-छोटी मांगों को लेकर के अपनी जरूरत की जो ऑफिस में उन्हें दिक्कतें होती है उसको लेकर हड़ताल करते थे, लेकिन नो वर्क नो पे कानून के बाद नो वर्क नो नो पे कानून के खिलाफ ही सारे कर्मचारी हड़ताल पर उतर जाएँगे।
हम्म।
इस राज्य के अंदर इस फैसले ने एक भीषण हड़ताल को जन्म दे दिया है। मुझे लगता है कि सरकार अगर इस पर थोड़ा चिंतन करती तो वो समझती इस बात को कि जो तीन चीजें हैं, देखिए मिनिस्ट्री है, नौकरशाह है,
ठीक है,
की जाती कि ये हो सकता है ये नहीं हो सकता, तो मुझे लगता है कि इस कर्मचारियों में आज खुशी का माहौल होता है। तो ये सरकार की उलझन भरी एक फैसला है कि वो समाधान के बजाय चीजों को ध्वस्त करने पर लगी है। और भारतीय जनता पार्टी सरकार के जो मंत्री हैं वो जब काम नहीं करते, क्या उन पे नो वर्क नो पे लागू करेगी? नहीं, उसको डराने के लिए कर्मचारी है। जब वोट का वक्त आता है तो उन्हीं कर्मचारियों के आगे पीछे उनकी हर जायज और नाजायज बात को ये सही ठहराते हैं, लेकिन जब सत्ता पे बैठते हैं तो उनकी कार्यशैली पे सवाल उठाने वाले हर बिंदु को दबाना चाहते हैं, हर आवाज को दबाना चाहते हैं।
ठीक है।
तो ये नो वर्क और नो पे इस राज्य को एक बड़ी हड़ताल, बड़ी हड़ताल देने जा रही है।
सुभाष बड़थ्वाल, ठीक है सर, मैं अब जवाब ले लेता हूं। सुभाष बड़थ्वाल, ये कोई सॉल्यूशन नहीं है, आपने परेशानी को और ज्यादा बिगाड़ दिया है, कांग्रेस कह रही है सर।
देखिए मृदुल जी, सरकारी कर्मचारियों की भर्ती का सिद्धांत जो है ये कहता है कि काम के बदले वेतन, और कहीं पर भी जो है कोई भी व्यक्ति अगर किसी की, किसी से काम करवाता है सरकारी सेक्टर से बाहर भी, तो वहां भी यही सिद्धांत लागू होता है कि आप जितना काम करते हैं उतना आपको दाम मिलता है। अब देखिए लगातार जिस प्रकार जो है UttaraKhand के अंदर पिछले वर्षों में कर्मचारियों की जो है रिकॉर्ड तोड़ हड़तालें हुई और एक सर्वे के अनुसार जो है UttaraKhand देश में हड़ताली प्रदेश के रूप में जो है पहले पायदान पर पहुंच गया। तो सरकार ने प्रयास किए बहुत सारे जो है, ये नहीं है कि केवल यही जो है एकमात्र उपाय सरकार ने इसको जो है विलंबित करने का काम किया हो। देखिए सरकार लगातार कर्मचारियों के उन तमाम मुद्दों को सुलझाती। अगर आप पिछली कैबिनेट की बैठकें एक वर्ष के अंदर की देखेंगे तो आधे मामले जो है सरकारी कर्मचारियों से संबंधित हैं, उनकी सेवा नियमावली से संबंधित हैं, उनके जो है वेतनमान से संबंधित हैं।
हम्म। तो आप नहीं सुलझा पाए तो आपने ये तरीका अपनाया, ये तो पूछ रहे हैं सर। आप, आप नहीं सुलझा पाए समस्या को तो आपने ये तरीका निकाला, आपने थोड़ा ठोस कदम उठाया कि ऐसे नहीं तो कम से कम ऐसे तो मानना ही पड़ेगा।
तो हम, हम ये देखिए जी, नहीं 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 नहीं, समस्याएं सुलझी हैं, समस्याएँ सुलझी हैं और सुलझने के बावजूद भी जो है काम की आदत जो है कर्मचारियों को डाली उनके अंदर जो है आए। इसलिए ये क्या कहा गया है कि आपकी समस्याओं का समाधान लगातार जारी है, आगे भी जारी रहेगा।
हम्म।
लेकिन यदि आप जो है काम नहीं करेंगे तो नैसर्गिक न्याय का सिद्धांत कहता है कि भाई काम नहीं तो दाम नहीं। और इसी को आज जो है कैबिनेट में लेकर जो है हमारी सरकार आई है। अब आप बताइए, हम अपने घर में जो है मजदूर और मिस्त्री लाते हैं और अगर वो काम पर नहीं आते हैं तो आखिर जो है हम उनको भी तो जो है काम से विरत रखते हैं।
हम्म।
आखिर मजदूरी का सिद्धांत चाहे वो सरकारी कर्मचारी पे हो, चाहे देश का निर्माण करने वाले पुलों का, फ्लाईओवर्स का, एयरपोर्ट्स का निर्माण करने वाले मजदूरों के ऊपर हो, आखिर सिद्धांत तो साहब सबके लिए एक होगा।
ठीक है।
और आज जिस प्रकार सरकारें जो है अंतर्राष्ट्रीय संस्थाओं से जो है पैसा लाकर जो है विकास के काम, जी जी
तो सर लेकिन एक बात है सुभाष बड़थ्वाल जी, सुभाष बड़थ्वाल जी एक बात है, कांग्रेस ने भी कहा है और स्थिति भी यही दिख रही है, आपके इस फैसले से कर्मचारी तो और ज्यादा लाल हो गए।
नहीं नहीं देखिए, कर्मचारी लाल हो ये उनका जो है अपना ज्यूरिडिक्शन है, वो पीले हों उनका अपना ज्यूरिडिक्शन है, लेकिन पूरी दुनिया में मजदूरी का सिद्धांत और काम का
लेकिन आपके आपके फैसले का सर निचोड़ क्या निकला? आप आप सोच रहे थे कर्मचारी हड़ताल ना करें, लेकिन इस फैसले के बाद तो और हड़ताल हो गई।
है, हड़ताल जो है उनके अधिकार में शामिल है, वो करें।
हम्म।
तमाम चीजें बदल रही हैं। आप सरकारें भी अगर आज जो है विश्व बैंक से, यूरोपीय आर्थिक समुदाय से, एशियाई बैंक से पैसा लेकर जो है योजनाओं को पूरा करने का प्रयास करती है, जन सुविधाओं को जुटाने का प्रयास करती है, ऐसे हालात में वो संस्थाएँ भी तो सरकारों के ऊपर जो है मॉनिटरिंग करती हैं, वो भी तो देखती हैं कि आपका मैकेनिज्म तो सड़ा हुआ है, आप हमसे पैसा ले जा रहे हैं, हमारा पैसा आप वापस कैसे कराओगे, आपके कर्मचारी हड़ताल करते हैं, काम नहीं करते हैं, प्रोडक्टिविटी।
ठीक है, ठीक है सर, वही वही वो हर जगह लागू होना चाहिए, काम नहीं तो दाम नहीं, काम नहीं तो वोट नहीं, ये भी लागू होना चाहिए।
जी,
हमारे साथ मौजूद है वरिष्ठ पत्रकार के रूप में राजेंद्र जोशी जी। राजेंद्र जोशी जी, स्थिति आप देख रहे हैं, वाकई में बहुत हड़ताल हो रही थी और सरकार ने थक हार कर कह दिया कि काम नहीं तो दाम नहीं।
इस पर भी मैं बोलूँगा।
सही फैसला है ये।
देखिए, ये फैसला सरकार ने यहाँ लागू किया, ये ये पहली बार UttaraKhand में लागू नहीं हुआ है। ये इससे पहले जो है 1991 में कल्याण सिंह जी की सरकार जब उत्तर प्रदेश में थी, उस समय भी ये उत्तर प्रदेश और UttaraKhand एक ही राज्य था।
हम्म।
उस समय भी ये राज्य, ये प्रदेश जो था, उस समय हड़ताली प्रदेश, कई बार हड़ताल होती थी, ये होते थे। कल्याण सिंह जी ने उस समय तंग आकर के जो है नो वर्क नो पे का जो है सिद्धांत लागू किया था।
हम्म।
उसके बाद 1996 में भी ये जो 95 96 में भी फिर लागू हुआ है। ऐसा नहीं है कि ये पहली बार UttaraKhand में लागू हुआ है। ठीक है, ये होना चाहिए, ये नो वर्क नो पे लागू होना चाहिए, क्योंकि होता क्या है, देखिए, आम आप जो है कर्मचारियों की समस्या तो जरूर देख रहे हैं, लेकिन आम जन की समस्या नहीं देख रहे हैं। एक आदमी पिथौरागढ़ से यहाँ से धारचूला मुनस्यारी से 500 किलोमीटर 600 किलोमीटर चल करके जब देहरादून कार्यालय में पहुँचता, पता लगा उसको यहाँ हड़ताल है आज, तो उसका बेचारे का उतना पैसा बर्बाद होता है, समय बर्बाद होता है। ये कम से कम इस चीज पर सरकार ने प्रतिबंध जहाँ उनको न्याय मिल सके उस फोरम पे अपनी बात उठाएँ। अगर नहीं होता है उसके बाद और कोई अब आजकल लोकतंत्र है, लोकतंत्र में तो कई चीजें हैं।
कर्मचारियों में आक्रोश है, कांग्रेस सवाल उठा रही है। सीधे मेहमानों का रुख करेंगे। हमारे साथ मेहमान बने हुए राजेंद्र जोशी वरिष्ठ पत्रकार, विजयपाल रावत कांग्रेस का पक्ष रख रहे हैं, सुभाष बड़थ्वाल प्रवक्ता हैं बीजेपी के। मेरा सवाल विजयपाल रावत आपसे है, आखिर ये कर्मचारियों के लिए फैसला गलत क्यों लगता है कांग्रेस को?
देखिए, जहाँ तक जोशी जी ने कहा कि पिथौरागढ़ से कोई आदमी आता है और हड़ताल से वो अगर परेशान हो जाता है तो जनता को तो कहीं ना कहीं हड़ताल से समस्या उठानी पड़ती है, ये सही बात है।
हम्म, ठीक है।
लेकिन हड़ताल का एक एक नियम होता है कि जब भी कोई हड़ताल पे जाता है, कर्मचारी हो, राजनीतिक व्यक्ति हो या जनता हो, वो एक अल्टीमेटम देती है, वो वार्ता करती है और जब वार्ता विफल हो जाती है, समय से चीजों को पूरा नहीं किया जाता तो हड़ताल होती है।
हम्म।
तो अगर जब कर्मचारी हड़ताल पे जाता है, जब वो अल्टीमेटम देता है, जब वो वार्ता करता है, तो संबंधित अधिकारी, संबंधित मंत्री अगर उनकी मांगों को पूरा कर ले या उनकी हड़ताल पे जाके ये कह दे कि भाई इस समय नहीं हो पा रहा है, हम समय रहते इसको कर देंगे, आश्वासन दे दे, तो मुझे लगता है कि हर हड़ताल ऐसे ही खत्म होती है। लेकिन अक्सर क्या होता है कि नौकरशाहों का रवैया ये होता है, बड़े अधिकारियों का रवैया ये होता है, मंत्रियों का ये रवैया ये होता है कि वो फेस ही नहीं करते हैं उस क्राउड को, वो जो उनके विरोध में बैठा होता है, उसकी वजह से कहीं ना कहीं हड़ताल में टाइम लगता है।
हम्म।
जब जब कोई मंत्री या संबंधित अधिकारी जाता है तो हमेशा हड़तालें खत्म हो जाती है, 99% हड़तालें खत्म हो जाती है। तो मुझ मैं बार बार ये कह रहा हूं कि ठीक है, आपने कर्मचारियों के ऊपर तो ये कर दिया, आपने नाकामी छुपाने के, गवर्नमेंट की नाकामी छुपाने के लिए आपने नो वर्क नो पे कर दिया, लेकिन परफॉर्मेंस तो नौकरशाहों की भी देखी जाएगी, मिनिस्ट्री की भी देखी जाएगी।
हम्म।
जो नौकरशाह दिल्ली की यात्राओं के नाम पर, विदेश की यात्राओं के नाम पर, अन्य जगहों की यात्राओं के नाम पर सात सात दिन अपने कार्यालय से गायब रहते हैं, वरिष्ठ पोस्ट होती है, पूरी फाइलें अटकी होती है, आपके मिनिस्टर गायब रहते हैं, क्या उन पर नो वर्क नो पे सिद्धांत करेगा?
तो आपका क्या कहना है, सबके लिए लागू किया जाए? नहीं, छुट्टियों पर भी लागू किया जाए क्या?
बिल्कुल बिल्कुल, अगर आप राज्य की खुशहाली चाहते हो, अगर आप परफॉर्मेंस को सुधारना चाहते हो राज्य की, तो सभी पे ये लागू होना चाहिए।
ठीक है, मैं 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 एक चीज समझाऊं सर, और मैं सुभाष बड़थ्वाल जी से जानना चाहूंगा।
जितना योगदान कर्मचारियों का है उतना सभी।
सुभाष बड़थ्वाल जी, आपको कोई सॉल्यूशन नहीं मिला तो आपने कहा कि अब कर्मचारियों को डराना ही बेहतर है, कम से कम हड़ताल तो रुकेंगी, एक छवि तो बनेगी, क्या इसलिए नो वर्क नो पे?
नहीं नहीं मृदुल भाई देखिए, बात ये नहीं है, बात ये है कि देखिए हड़ताल करना आपका अधिकार है, लेकिन आपको ये समझना पड़ेगा कि ये सत्तर के दशक का जो है हिंदुस्तान नहीं है।
लेकिन हड़ताल का पैसा आपका अधिकार नहीं है।
देखिए आज जो है आप ये देखेंगे कि वातावरण, परिस्थितियां और तमाम चीजें बदली हैं।
लेकिन हड़ताल का हड़ताल आप कर रहे हैं तो पैसा नहीं मिलना चाहिए, वो अधिकार नहीं है।
मैं ये कह रहा हूं, देखिए मैं ये कह रहा हूं, आज आज देखिए बिजली पैदा करने से नहीं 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 नहीं, मैं ये कह रहा हूँ, देखिए आज बिजली पैदा करने से लेके और वितरण तक के क्षेत्र में निजी क्षेत्र की घुसपैठ हुई है।
हम्म।
देखिए आप अगर आज काम नहीं करेंगे तो आपका स्थान लेने के लिए जो है तमाम निजी कंपनियाँ खड़ी हैं।
सर।
इसलिए ये ये भाव की जो है मैं नहीं होऊँगा तो किसी सरकार का काम नहीं चलेगा या जो है जनता परेशान होगी।
नहीं नहीं सर, दो बातें।
इस भाव के साथ यदि आप जो है अपनी मांगों को जो है रखना चाहते हैं तो ये न्यायोचित नहीं है।
सर, दो बातें देखिए। सर, जब इन, सर, जब कोई कर्मचारी काम करता है तो उसे पैसे मिलते हैं, लेकिन जब उसे समान काम का समान पैसा नहीं मिलता आमतौर पर, इसलिए वो हड़ताल करता है।
जी।
समान काम समान वेतन की मांग रहती है और दो चार मांग और रहती है, तो उसे परेशानी होगी तो वो कैसे उठाएगा सर? उसका जरिया क्या होगा? उठाएगा तो भी घाटा, नहीं उठाता है तो तो वो घाटे में है ही।
नहीं तो कर कर रहे हैं ना, मैंने आपको आपको बताया ना मृदुल भाई। नहीं नहीं मृदुल भाई, मैं बता रहा हूँ आपको, पिछले एक साल में जितनी कैबिनेट की बैठकें हुई उन बैठकों में 90 प्रतिशत जो निर्णय लिए गए वो कर्मचारियों से संबंधित थे, चाहे वेतनमान से संबंधित हो, चाहे विभागीय नियमावली का संदर्भ में लिया गया हो, चाहे ट्रांसफ़र प्रमोशन के
हाँ। फिर फिर ये नो वर्क नो पे क्यों? फिर ये नो वर्क नो पे क्यों सर? यही तो मैं पूछ रहा हूँ आपसे। सर वही मैं पूछ रहा हूँ ना, आपने बहुत अच्छे फैसले लिए, आपने सबको मना लिया, फिर आखिर इसकी नौबत क्यों आ गई?
जी। मैं इसीलिए कह रहा हूँ, देखिए देखिए जनता मालिक है, देखिए जनता मालिक है।
हाँ।
जी, जनता मालिक है और कर्मचारी नौकर है।
तो वो जनता में से कर्मचारी है ना सर? हाँ।
अब देखिए अगर जो है कर्मचारी, जनता जिस चीज के लिए पे कर रही है, अगर वो उसको उतना काम नहीं मिल पा रहा है, वो सेवा उसको नहीं मिल पा रही, तो जनता को अधिकार है सेवक बदलने का, जनता को अधिकार है सेवक को जो है रास्ते बदलाने का।
मैं मैं विजयपाल रावत जी से एक छोटा सा कमेंट लेता हूँ, उसके बाद राजेंद्र जोशी के पास जाऊँगा।
और जनता ज, जी।
विजयपाल जी, आप सहमत हैं क्या इससे? वो कहना जनता मालिक है, कर्मचारी नौकर है, काम तो करना पड़ेगा, नहीं तो पैसे नहीं मिलेंगे।
जी। देखिए, जनता तो मालिक है और नौकर कर्मचारी ही क्यों? नौकर तो सरकार में बैठे लोग भी हैं, नौकर तो नौकर साहब ही हैं।
हम्म।
लेकिन आप एक, मैं मैं ये कहना चाहता हूँ कि आप देखिए, उत्तर प्रदेश में हेमंती नंदन बहुगुणा जी के टाइम पे एक पीएससी की हड़ताल हुई थी, कोई उसे रोक नहीं पा रहा था। हेमंती नंदन बहुगुणा जी ने अपनी चौथाई सौ हड़ताल खत्म कर दी। आप सीनियर पोस्ट पे बैठे हुए पॉलिटिशियन हैं, पॉलिटिशियन अपने फैसलों के लिए जाने जाते हैं, फैसलों के लिए याद किए जाते हैं। आपने, मैं ये कह रहा था, आप एक मैकेनिज्म तैयार करते कि भाई जिस भी कर्मचारी का जो प्रॉब्लम है, चाहे वो आउटसोर्स का है, संविदा का है, परमानेंट है, आप इस प्लेटफॉर्म पे चीजों को रखिए, इतने दिन के दिन हम इतने दिन के अंदर हम समाधान देंगे। आप समाधान दे देते उन चीजों का तो कोई भी कर्मचारी नाराज नहीं होता, बल्कि स्वागत करता सरकार के इस फैसले का।
हम्म।
अब ये तो काम करने का तरीका है कि आप हड़ताल को और बड़ा रूप स्वरूप देना चाह रहे हो इस तरह के। क्या लगता है कि नो वर्क नो पे से क्या कर्मचारी हड़ताल नहीं करेंगे?
ठीक है,
आप देखिएगा, आप ही के चैनल पर हम दोबारा डिबेट करेंगे, एक बहुत बड़ी हड़ताल को उन्होंने इस राज्य के अंदर जन्म दे दिया है।
बिल्कुल, और इसमें होगा तो कोशिश यही होगी, कोशिश यही है सर, उनका कहना है कोशिश हमारी है कि हम सिर्फ और सिर्फ कर्मचारियों पर लगाम लगा सके, लेकिन राजेंद्र जोशी, क्या इस फैसले से कोई लगाम लग पाएगी?
तो ये राजनीतिक अपरिपक्व लोग हैं, ये अपरिपक्वता से सरकार चला रहे हैं और सारा राज्य इसका।
देखिए, हम आज उस प्रदेश में बात कर रहे हैं जिस प्रदेश में आजादी के सत्तर साल बाद कल बिजली गई है। कल उस गाँव में घेस, मुख्यमंत्री जी ने कल घेस, हिमनी और रामणी गाँव में बिजली का बिजली का स्विच ऑन करके उस गाँव में वहाँ बिजली ऑन की है।
हम्म।
सत्तर साल बाद उस गाँव में बिजली गई है। अब आप संचार माध्यमों का आप समझ सकते हैं कि वहाँ तक क्या टीवी चल रहा होगा या वहाँ कुछ लोग किस तरह की व्यवस्थाओं में रह रहे होंगे, क्या उनके मोबाइल हो रहे होंगे चार्ज, ये सब कई सारी व्यवस्थाएँ हैं। वो सब इस, इससे भी जोड़ के देखा जाना चाहिए। जब उनके वहाँ तक के लोगों के लोगों को इस बात की इंफॉर्मेशन नहीं होगी कि देहरादून में मुख्यालय जो प्रदेश का राजधानी है वहाँ कर्मचारी नहीं मिलेगा उसको, या हड़ताल हो रही हो, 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 होगी, उसको वहाँ तक वो इंफॉर्मेशन नहीं है।
हम्म
अब वो यहाँ आता है और यहाँ आकर के मैं आपको फिर वही पुरानी बात आप दोहरा रहा हूँ कि जब यहाँ पहुँचता है तो उसको लगता है कि यहाँ हड़ताल है। और इस पे इस पे सरकार का जो निर्णय है वो बहुत मैं न्यायोचित मानता हूँ। हाँ, अभी विजयपाल जी ने एक बात और कही कि इस हड़ताल में के साथ साथ उनको भी इसमें शामिल किया जाना चाहिए जो अधिकारी हैं जिनकी वजह से हड़ताल हो रही है। क्यों नहीं उन्होंने अपने कर्तव्यों का निर्वहन टाइम पर नहीं किया?
हम्म
क्यों नहीं उन्होंने अपने अधिकारी, हमारे मंत्री और विधायक जो हैं उनके उनके वेतन तो हर साल बढ़ जाते हैं, कर्मचारियों के वेतन डीए ये सो पचास और चीजें होती हैं, उन उन पर कोई ध्यान नहीं देता है। विधायकों को रिटायरमेंट के बाद भी जो है उनको उनका पैसा, उनके पैसे को बढ़ते रहते हैं, लेकिन उस पर आम जनता, आम जो लोग काम कर रहे हैं, कर्मचारी काम कर रहे हैं, उनकी समस्याओं का भी ध्यान दिया जाना चाहिए, उस पर भी उस पर भी विचार किया जाना चाहिए।
हम्म।
लेकिन लेकिन कर्मचारियों को भी चाहिए कि वो जो है हड़ताल न करें और जनता की समस्याओं के सुलझाने के लिए, जनता की समस्याओं के, जनता को सेवा देने के लिए उनको रखा गया है, वो सेवा को दें।
ठीक है।
एक बात और मैं कह रहा, कहना चाह रहा था कि क्या इस, इस हड़ताल के साथ अगर वो दस दिन की हड़ताल रखते हैं या पंद्रह दिन की हड़ताल करते हैं, क्या क्या उस, उस हड़ताल के बाद वो दोगुनी रफ्तार से काम करेंगे?
हाँ हाँ।
ये इस बात का भी एक वो होना चाहिए। वो उसके बाद वो मजे ले रहे, दस से पांच तक उनकी काम ड्यूटी है,
ये यही है कि अगर पैसा नहीं मिल रहा है तो वही कि एक बार काम नहीं किया, उसका पैसा नहीं मिला तो क्या फिर उसी काम को वो करेंगे?
ठीक
सुभाष बड़थ्वाल जी, ये दिक्कत है, फिर तो कर्मचारी और ज़्यादा कामचोर हो जाएँगे, जैसा आप कह रहे हैं।
नहीं।
नहीं, देखिए देखिए मृदुल भाई, हम तो ये कह रहे हैं कि देखिए आपका अधिकार है हड़ताल आप करो, आपको अपना अधिकार मांगने का, अपनी मांगों को मनवाने का पूरा अधिकार है, लेकिन आपको अपनी हड़ताल का, अपनी बात का आकार और प्रकार जो है वो तय करना पड़ेगा।
हम्म।
बदली हुई परिस्थितियों में देखिए, अगर कोई सरकारी विभाग किसी उपक्रम को जो है चला रहा है और उस उपक्रम को हम जो है जनता के प्रति लाभदायी नहीं बनाना चाहते,
सर, तय तो आपने कर दिया ना कि आपका आकार और प्रकार कोई भी हो, पैसा नहीं मिलेगा आपको, हड़ताल आपको जैसी करनी हो वैसे करो।
नहीं नहीं, स्वाभाविक बात है। मैंने कहा कि न्याय का सिद्धांत यही है कि हम मजदूर अगर काम पर नहीं आता तो हम उसे अपने मकान में पैसा नहीं देते हैं।
ठीक है। ठीक है सर। ये ये न्याय उचित है, लेकिन कांग्रेस इस पर सवाल खड़े कर रही है।
तो वही स्थिति जो है, मैं तो नेता को भी जोड़ता हूं, मंत्री को भी इसके साथ जोड़ रहा हूं।
कांग्रेस का भी कहना है कि अगर छोटे कर्मचारियों पर ये नो वर्क नो पे है तो बड़े कर्मचारियों को कौन देखेगा?
उन पर भी यही लागू होना चाहिए। फिलहाल आप तीनों का बहुत शुक्रिया इस खास मसले पर चर्चा करने के लिए। तो कर्मचारी वाकई कई मर्तबा हड़ताल पर जा चुके हैं UttaraKhand में खासकर, लेकिन सरकार ने कैबिनेट में एक प्रस्ताव पास किया है, नो वर्क नो पे। अगर आप हड़ताल पर जाते हो और काम नहीं करते हो तो भाई काम का दाम भी नहीं मिलेगा। फिलहाल इतना ही।